सबसे पहले हम मेज़रमेंट लेंगे इंची टेप से, निशान लगा लेंगे। फिर उसके बाद सूत से इस तरह से एक लंबा निशान लगा लेंगे, जितनी दूर तक हमें मेज़रमेंट लेनी है। अच्छे से निशान लगाने के बाद हमें फिर कटिंग का काम शुरू करना है। ये देखिए, सूत से पूरा का पूरा लंबा जितनी दूर तक हमें लगाना है, हमने निशान लगा लिया है। ये देखिए, निशान लग के अब तैयार हो चुका है। ये देखिए, नीचे वाइट वाइट निशान लगा हुआ है, बिल्कुल एक स्ट्रेट डायरेक्शन के अंदर। अब हम कटिंग का काम शुरू करेंगे। ये देखिए, कटिंग का काम शुरू हो चुका है। कटिंग के बाद हम जो बीच में मटेरियल है, इसको मशीन से हटा देंगे। ये देखिए, उसके बाद हम Speed Breaker को इंस्टॉल कर लेंगे। ये देखिए ऐसे, और फिर इसके दोनों साइड मसाला लगा के ऐसे एक स्ट्रेट लाइन के अंदर हमारा Speed Breaker तैयार हो जाएगा। Thank you.